जय हिंद दोस्तों। दोस्तों बात करने वाले हैं joining letter के बारे में। बहुत सारे हमारे भाई बंधु कमेंट्स कर रहे थे, सर प्लीज़ joining letter के बारे में बता दीजिए, हमारे अच्छे खासे नंबर है, ठीक है, हमारा फाइनल सिलेक्शन हो ही जाने वाला है, कोई उसमें कोई हमें डाउट नहीं है, हमारे कट ऑफ से दस नंबर ज़्यादा है, पंद्रह नंबर ज़्यादा है, ऐसे कमेंट्स कर रहे थे। तो जिनको एकदम इतना कॉन्फिडेंस है ना, उसके लिए तो एक बार मतलब ताली बजाना बनता है, ठीक है ना। कॉन्फिडेंस आदमी में होना ही चाहिए और कॉन्फिडेंस की बात नहीं करो, ठीक है, कॉन्फिडेंस तो आदमी में होना ही चाहिए। आप फ्यूचर में फ़ौजी बनने वाले हो, आपका इतना कॉन्फिडेंस इतना ख़तरनाक होना चाहिए कि मैं बता नहीं सकता, ठीक है ना। एकदम इतना दृढ़ विश्वास आपको होना चाहिए कि कुछ भी हो जाए लेकिन आपका विश्वास कभी टूटना नहीं चाहिए। इसे कहते हैं फ़ौजी, ठीक है। विश्वास तो आप में होना ही चाहिए, वो कूट कूट के भरा होना चाहिए। कभी ज़िंदगी में हार नहीं मानना और अपने विश्वास पे कायम रहना, ठीक है। तो जो भाई ऐसे कमेंट्स कर रहे थे कि सर प्लीज़ हमें ज्वाइनिंग के बारे में बता दीजिए, फाइनल ज्वाइनिंग कैसे होती है, joining letter कैसे आता है वगैरह, वो सवालों के जवाब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए कि joining letter ऑफलाइन आता है, ठीक है ना। लेकिन joining letter कैसा होता है, जो बहुत सारे बच्चों को देखना था कि joining letter कैसा होता है, उनको देखना था, और तो मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो joining letter मेरे पास ओरिजिनल joining letter है, ठीक है, और उसमें कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं आपसे जब आपका ट्रेनिंग ज्वाइनिंग होता है तब, ठीक है, और उसमें कौन सी ऐसी शर्तें होती है वो शर्तें भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो में जैसा आपको दिख रहा है सेम ऐसा ही पैकेट आता है आपके घर, बाय पोस्ट, स्पीड पोस्ट होता है, ठीक है। वो आपका बाय पोस्ट आपके घर आता है। आपका जो final merit list है वो मई महीने में आ जाएगा, ठीक है। उससे पहले भी आ सकता है या मई महीने में भी आ सकता है या थोड़ा लेट भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा गारंटी मई महीने में, ठीक है। आठ मई के बाद आपका joining letter आने के बहुत ज़्यादा चांसेस बन रहे हैं। तो <clears throat> joining letter अगर मई महीने में आता है तो जून महीने में आपका joining letter सॉरी जो final merit list है वो अगर मई महीने में आ जाती है तो जून महीने में आपका joining letter आपके हाथ में होगा, ठीक है ना। जिन लोगों का CISF में सिलेक्शन हो चुका है उनका तो हंड्रेड परसेंट होगा, जिन लोगों का CISF में सिलेक्शन होगा उनका हंड्रेड परसेंट जून महीने में joining letter उनके हाथ में होगा, देख लेना, ठीक है। लेकिन अगर B S F, C R P F दूसरा और एस एस बी वगैरह इनका थोड़ा अगर ज्वाइनिंग में डिले हो जाता है तो उनका थोड़ा देर देर लग सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन, बीस दिन, महीना, दो महीना ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो इसमें कोई हम, हम कुछ तो कर नहीं सकते। अगर हमारा final merit list में नाम आ गया तो हम बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाते हैं, भाई अपना सिलेक्शन हो गया, अब बा, बाकी बाढ़ में गया, ठीक है, बाकी बाढ़ में जाए, हमें तो हमारा हो गया, बाकी गया, ठीक है, तो हम निश्चिंत हो जाते हैं, मेरा कहने का मतलब। तो कुछ इस फैक्ट इस जो मेरे ये मेरे फ्रेंड का है आसाम राइफल में जिसका सिलेक्शन हुआ है, अभी वो ट्रेनिंग के लिए गया है, ठीक है। चार नवंबर का उसका ज्वाइनिंग हो चुका है, वो अभी ट्रेनिंग में, तो उसका ही joining letter वगैरह है मेरे पास, उसने फ़ोटो वगैरह मुझे भेजी थी, तो वह सब कुछ मैं दिखाऊंगा, ठीक है। वो या, आपको जो यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे उसका नाम वगैरह, एड्रेस, मोबाइल नंबर वगैरह सब कुछ था, मैंने सिक्योरिटी रीज़न के लिए उसे छुपा दिया है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको joining letter दिखाता हूँ कैसे होता है।
तो दोस्तों देखिए joining letter आपके सामने है। सबसे पहले ऊपर आपको आसाम राइफल प्रशिक्षण केंद्र एवं स्कूल दीमापुर नागालैंड, ठीक है, एकदम उनका सिक्का लगाया हुआ है, बाजू में स्पीड पोस्ट लिखा है, वहाँ पे पूरा एड्रेस है। Assam rifle training centre school, जो कि 14 सितंबर 2019 को आसाम राइफल की तरफ से ये कॉल लेटर छोड़ा गया था। ऊपर आप देख सकते हो, ठीक है, टेक्निकल एंड ट्रेडमैन रैली थी और आईडी नंबर था, उसका कास्ट था, कैटेगरी था, फादर नेम और एड्रेस। ये जो मेरा फ्रेंड था इसका सिलेक्शन जनरल में हुआ है, ठीक है। ये ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग था, लेकिन इसका नंबर अच्छा कारण होने के कारण इसका जनरल में सिलेक्शन हो गया है, ठीक है। जो कैंडिडेट पूछ रहे थे कि सर SSC GD के भर्ती में हम एससी एसटी ओबीसी वाले वालों कैंडिडेट्स का अगर नंबर अच्छा होता है तो हमें जनरल में भी शिफ्ट करते क्या, तो इसका आंसर है यस, ठीक है, यस, आप जनरल वालों की वैकेंसी भी ले सकते हो अगर आपके नंबर अच्छे खासे हुए तो। आपको एक आ, बहुत बार ऐसा होता है कि आपको जनरल में शिफ्ट कर दिया जाता है, आप जनरल में कन्वर्ट हो जाते हो, वो एसएससी करता है लेकिन हमारे हाथ में नहीं होता है, ठीक है। अगर आपके नंबर कैटेगरी के अनुसार है तो आपको कैटेगरी में ही सिलेक्शन हो जाता है। अगर आपके नंबर बहुत ज़्यादा अच्छे हुए, ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छे हुए तो आपका जनरल में सिलेक्शन होता है। नीचे आप पढ़ सकते हो प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर। सबसे पहले बोला गया है कि आप रिक्रूट हो, जो कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है ट्रेनिंग में, ट्रेनिंग के लिए जाते हैं उनको रिक्रूट कहा जाता है, ठीक है, रिक्रूट। तो आपका पेमेंट कितना होता है, इक्कीस हज़ार सात सौ। जब आपका ट्रेनिंग स्टार्ट होता है, जब आपका ट्रेनिंग का दो चार दिन छोड़ के आपका पेमेंट शुरू हो जाता है, जिसका आपको मिलता है इक्कीस हज़ार सात सौ आपको पेमेंट मिलता है, ठीक है। तो उसमें ही आपका किस एड्रेस पे जाना है वो पूरा लिखा होता है कि आपका जो ट्रेनिंग सेंटर है वो कहाँ पर है। तो यहाँ पे देख देख सकते हो आप, Assam rifle training centre school school Dimapur Nagaland, चार नवंबर 2019 को उसका ज्वाइनिंग है। अगर समझ लीजिए कि ये अगर चार नंबर को नहीं पहुँच पाता, चार नवंबर को अगर ये नहीं पहुँच पाता तो उसको पाँच और छः या दो दिन एक्स्ट्रा मिलते, लेकिन दो ये चार चार तारीख तो उसका ज्वाइनिंग था, लेकिन अगर वो लेट हो जाता, पाँच तारीख और छः तारीख के बाद भी अगर वो नहीं पहुँच पाता तो उसको वहाँ पे रिजेक्ट होने के भी चांसेस हो जाते, ठीक है। आपका जो joining letter होता है वो रिजेक्ट हो जाता है, उसका एक्सपायरी डेट ख़त्म हो जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन तक वहाँ पे इंतज़ार होता है हमारा, ठीक है ना। तो अगर आपका joining letter आ जाता है तो जिस दिन भी आपका ज्वाइनिंग होता है ना उसके एक या दो दिन पहले आप वहाँ पे पहुँच जाओ और कहीं पर भी होटल करके वहाँ पे रुक सकते हो, और फिर जिस दिन आपका ज्वाइनिंग होगा उस दिन आप वहाँ पे ज्वाइनिंग ले लेना, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसी गलती मत करना, ठीक है। तो इसमें बताया गया है कि आपके कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, तो ये देख सकते हो आपकी पूरा प्रोसेस दिया गया है। एजुकेशन का सर्टिफिकेट, मार्कशीट, मतलब आपके जो भी टेंथ क्लास इलेवन आपका टेंथ क्लास हुए, बारहवीं क्लास हुए, उसके सर्टिफिकेट और मार्कशीट आपके पास होने चाहिए। S C S T O B C का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। डोमिसाइल परमानेंट एड्रेस सर्टिफिकेट मतलब डोमिसाइल से ही आपका जो एड्रेस वगैरह होता है वो वेरीफाई हो जाता है। Temporary residency certificate not accept, ठीक है। टेम्प्रेरी जो रेजिडेंसी मतलब रहवास जिस जहाँ जगह पर हम रहते हैं उसका टेम्प्रेरी सर्टिफिकेट नहीं लिया जाएगा, ठीक है। दूसरा है लेटेस्ट कैरेक्टर सर्टिफिकेट, जिसका सिक्स सिक्स मंथ से पहले निकाला होना चाहिए। अगर आपका ज्वाइनिंग मई महीने में होता है तो मई महीने से कम से कम एक महीना पहले अगर आपने joining letter निकाला है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन आपने अगर नवंबर दिसंबर में निकाला है 2019 में तो वो नहीं मान्य होगा, ठीक है। सिक्स महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट। तो आप एक काम करना, आपका जब final merit list आ जाएगा तब आपका जो जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है उसको ऑनलाइन बनाने के लिए भेज देना, ठीक है। आपका ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन में बन जाता है। दूसरा बता देता हूँ, टेक्निकल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, कुछ आपने आई किया है, डिप्लोमा किया है, तो वो सर्टिफिकेट भी आप साथ में लेके जा सकते हो, ठीक है। टेन कॉपीज़ मतलब आपका फोटोग्राफ्स, लेटेस्ट फोटोग्राफ, जब आपका final merit list आ जाएगा तब आप फ़ोटो खींच लेना, दस फ़ोटोज़ आपके पास होनी चाहिए, वहाँ पे भी आपको लगती है। लेटेस्ट फ़ोटो, ऐसी फ़ोटो खींचना जिसमें आपके दोनों कान नज़र आने होने चाहिए, ठीक है। तीस और नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है कि three copies joint passport photographs with the next, आपके मदर फादर सिस्टर ब्रदर के साथ आपने लेटेस्ट दो फोटोग्राफ्स खींच के लेके जाना, पूरा ज्वाइंट सब फैमिली एक ही फ़ोटो में दिखनी चाहिए, ठीक है। आपके सिस्टर, आपके ब्रदर, आपकी मदर, आपके फादर, सबको एक साथ खड़ा करना, उनमें आप खड़े हो जाना और फिर ऐसी एक फ़ोटो निकालना, दो फोटोग्राफ्स, ठीक है। वो फोटोग्राफ्स भी लेके जाना। और age proof certificate mother father brother sister, age age के लिए आपके पिताजी, आपके माताजी, आपके बहन, आपके भाई, इन लोगों का एज प्रूफ के लिए आप Aadhaar card, PAN card, voter ID card, date of birth certificate, इनमें से कोई भी एक लेके जाओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। ये भी आप साथ को लेके जाना पड़ता है। पैन कार्ड और आधार कार्ड और date of birth certificate में मैट्रिक सर्टिफिकेट, ये ये सब चीज़ें भी आप साथ में लेके जा सकते हो, ठीक है। आधार कार्ड, पैन कार्ड और टेंथ क्लास की मार्कशीट वगैरह, इनमें आपका डेट ऑफ बर्थ सेम होना चाहिए, ठीक है। तीसरा है आपका सेविंग अकाउंट होना चाहिए एसबीआई में, ठीक है। एसबीआई में सेविंग अकाउंट आप खोल के लेके जाना, नया अकाउंट, फ्रेश अकाउंट खोल के लेके जाना। और जनधन योजना का अकाउंट मान्य नहीं होता है, ठीक है। जनधन योजना का अकाउंट आपसे वहाँ पे लिया नहीं जाता है। आपका एकदम फ्रेश सेविंग अकाउंट होना चाहिए एसबीआई में, आईसीआईसीआई बैंक में वगैरह, आपको जो बैंक अच्छी लगती है वहाँ पे आप खोल सकते हो। लेकिन मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप एसबीआई में खोलना, क्योंकि एसबीआई की सर्विस टॉप कैटेगरी की होती है, ठीक है। तो यहाँ पे बताया गया है कि आप जब ट्रेनिंग में होते हो तो आपको टी ए डी ए वगैरह नहीं मिलता है, ठीक है। और आप एक टेम्प्रेरी बेस पे होते हो, अगर आपका वहाँ पे medical time, sorry training time आपका मेडिकल होता है और वहाँ से भी अगर आपको कुछ मेजर प्रॉब्लम मिला तो आपको वहाँ से भर्ती से बाहर कर दिया जाता है। अब बहुत सारे भाइयों को लग रहा होगा कि ये कुछ भी बोल रहा है, तो ऐसा नहीं, ये रियल सच्चाई है, ठीक है ना। अगर आपका ट्रेनिंग टाइम मेडिकल और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, अगर डॉक्यूमेंट्स में अगर क्वालिफाई कर लेते हो, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स में तो ज़्यादा कोई बच्चा फेल नहीं होता है, लेकिन मेडिकल में अगर आपको कुछ प्रॉब्लम पाई जाती है आप में ट्रेनिंग टाइम, तो वो आपसे भी आपको घर रिजेक्ट करके भेज दिया जाता है। और वहाँ पे आप टेम्प्रेरी होते हो, आप कोई भी परमानेंट नहीं होते हो। जब आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाता है, परेड लास्ट हो जाती है, ठीक है, तब आपको परमानेंट किया जाता है। आप पूरे नौ महीने जो भी बारह महीने जितना भी ट्रेनिंग चलता है वो पूरा आप टेम्प्रेरी होते हो और वहाँ से आपको कोई भी, भी रिजेक्ट किया जा सकता है अगर आप बहुत ज़्यादा बड़ी गलती कर देते हो या आप में कुछ कमी पाई जाती है तब, ठीक है। तो नीचे कुछ यही सारे इंस्ट्रक्शन है, ठीक है। आसाम राइफल के सारे कुछ जो एक सर्विसमैन वगैरह होते हैं उनके भी सर्टिफिकेट लगते हैं। तो यही कुछ था, ठीक है। ये यही joining letter है, आप देख सकते हो। पूरा मैंने आपको पढ़ के सुना दिया क्या क्या इसमें होता है, पूरा प्रोसेस। अगर मुझसे कोई चीज़ छूट रही है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर पूछना, मैं आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो प्लीज़ सजेस्ट करना मुझे, मुझे पूछना, बताना मुझे कि भाई हमें इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, मैं आपको हंड्रेड परसेंट वीडियो बना के दे दूँगा, ठीक है ना। तो joining letter आपका अगर मई महीने में आपका final merit list आ जाता है, जून महीने में आपका joining letter आपके हाथ में होगा, ठीक है। तो ये सारी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं मैंने बताई, इनको कई कागज़ पे लिख लेना और आपका final merit list में नाम जैसे ही आपको दिख जाता है उसके दूसरे दिन ही सारे डॉक्यूमेंट्स को बनाने की तैयारी में लग जाना, ठीक है ना। तो आपको मेडिकल, आप ट्रेनिंग के लिए जब जाओगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, पहले से ही सब डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने पड़ेंगे, ठीक है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट बहुत जल्द बनाना, ठीक है। आपका जब final merit list में नाम दिखेगा तभी आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाना, ठीक है। पहले से मत बना के रखना, वो सिक्स महीने के बाद एक्सपायर हो जाता है, उसे एक्सेप्ट नहीं करते। और जो बैंक अकाउंट होता है एसबीआई का, वो तभी खोलना, एक दिन में खुल जाता है, ठीक है। जनधन योजना का मत खोलना, वो एक्सेप्ट नहीं होता है वहाँ पे, ठीक है। सेविंग अकाउंट खोलना, हज़ार दो हज़ार रुपये अकाउंट में रखना पड़ता है पहले स्टार्टिंग में एसबीआई वालों को। और बस ये इतना इतना डीपली जो मैंने पूरी प्रोसेस बता दिया आपको, बहुत ज़्यादा डीप बता दिया। तो I hope मैंने जो आज आपको जानकारी दी अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर पूछना। तो मिलते हैं एक नए और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।